मेरे YouTube channel में आप सबका स्वागत है। आप लोग लगातार परीक्षा से संबंधित इंपॉर्टेंट प्रश्नों को देखते आ रहे हैं। यदि आप पहली बार बने हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए, जिससे आप लोगों को हमेशा नया नया अपडेट मिलता रहेगा। आप इस इम्पोर्टेंट प्रश्न की कड़ी में अब हम चैप्टर फोर से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों को देखते हैं। देखिए यहाँ पे स्क्रीन पे लिखा हुआ है, दी हुई समांतर श्रेणी के लिए प्रथम पद और सार्वांतर लिखिए। तो यहाँ पर मैं आप लोगों को बता देता हूँ, हमारा जो समांतर श्रेणी होता है A, A plus D, A plus two D, A plus three D, A plus N minus one into D, ये हमारा प्रथम पद होता है, ये द्वितीय पद, ये तृतीय पद और ये एनवा पद। बड़े ध्यान से देखते रहिए क्योंकि ये पूरे चैप्टर में ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। यहाँ पर देखिए, यहाँ से ये डी ज़्यादा है, जहाँ पे डी को हम लोग क्या बोलते हैं, सार्वांतर बोलते हैं। यानी कि दूसरे पद में प्रथम पद को घटा दें तब हमको डी प्राप्त हो जाता है, या किसी भी पद में देखिए यहाँ पर ये चौथा पद है, चौथा पद में हम लोग तीसरा पद को घटाएंगे तो भी उसमें डी का ही अंतर आएगा। आप तो ऐसा कुछ भी कर सकते हैं, दोनों कोई भी सूत्र का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए दिया गया श्रेणी में है नौ, बारह, पंद्रह, अठारह, इस तरह से दिया गया है। तो ये हो गया प्रथम पद, ये द्वितीय। तो यहाँ पर देखिए पहला होता है प्रथम पद, जिसको कि हम लोग ए से दर्शाते हैं। यहाँ पर तुलना करते जाइए जो स्टैंडर्ड समांतर श्रेणी है और दिया गया समांतर श्रेणी है। तो ये ए बराबर नाइन है और सार्वांतर जिसको कि डी से दर्शाते हैं, द्वितीय पद ऋण प्रथम पद, यानी कि द्वितीय पद माने बारह ऋण प्रथम पद माने नौ, यानी कि दोनों का डिफरेंस तीन। तो इस तरह से हमको यही पूछा गया है। ये देखिए यहाँ पे प्रथम पद पूछा गया है और सार्वांतर पूछा गया है, तो ये दोनों इस तरह से हम लोग निकाल सकते हैं। अब यहीं पे दूसरा को देखिए, तुरंत हो जाएगा। श्रेणी दो आठ चौदह बीस, प्रथम पद ए बराबर दो और सार्वांतर डी बराबर द्वितीय पद ऋण प्रथम पद, कितना हो जाएगा, द्वितीय पद आठ है, प्रथम पद दो है, आठ में से दो घटा देंगे तो छः होगा। तो इस तरह से d बराबर छः प्राप्त होता है और a बराबर दो प्राप्त होता है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न में चले जाते हैं। आप यहाँ पर देखिए समांतर श्रेणी हमको दिया हुआ है, तो हमको क्या दिया हुआ है उसको लिख लेते हैं। दिया है समांतर श्रेणी नौ पाँच एक ऋण तीन। तो यहाँ पे प्रथम पद बराबर नौ, सार्वांतर बराबर द्वितीय पद ऋण प्रथम पद पाँच ऋण नौ। इस तरह से इसमें घटा देंगे तो माइनस फोर आता है। ध्यान दीजिए यहाँ पे माइनस फोर है ना, और यहाँ पे साथ में ये भी दिया है n पदों की संख्या, पदों की संख्या दिया हुआ है n बराबर दस। तो n बराबर है हमारे पास ए बराबर है और डी बराबर है, तो इसको ए लिखते हैं और इसको डी लिखते हैं। तो यहाँ पर एनवा पद का सूत्र हम लिखेंगे। एनवा पद, जहाँ पर मैंने इससे पहले वाले प्रश्न बताया था कि एनवा पद का सूत्र वहाँ पर लास्ट में लिखा हुआ था a plus n minus one into d, यानी कि ए का मान कितना है यहाँ पे भर देते हैं उसको नौ, एन का मान है दस ऋण एक लिख देते हैं और डी का मान है माइनस फोर, ये लिखना है। कितना हो जाएगा, नौ का नौ हो गया, धन का धन हो गया, दस में से एक गया तो नौ हुआ और ये फिर माइनस फोर से इसको गुणा कर देंगे तो ये नौ चौ छत्तीस, ऋण छत्तीस हुआ और ये धन नौ। आप लोगों को पता है छत्तीस में से नौ को घटाना है और आंसर उसके ऋणात्मक के रूप में होगा क्योंकि बड़ी संख्या छत्तीस है तो नौ चौ छत्तीस होता है, इसलिए नौ तिया सत्ताईस होगा। इस तरह से भी आप लोगों को जानना चाहिए। एन बराबर क्या लिखिए, दसवां पद, ये था, एन के जगह पे दस आया तो हमको आंसर जो प्राप्त हुआ दसवां पद ऋण सत्ताईस होगा, ये आंसर हो गया हम लोगों का। अब इसी कड़ी में आगे निकलते हैं। प्रश्न क्रमांक तीन को देखिए। समांतर श्रेणी आठ पंद्रह बाईस का अंतिम पद दिया हुआ है ये दो सौ अठारह, तो पदों की संख्या ज्ञात करनी है यानी कि एन ज्ञात करनी है, ये आप लोगों को पता होना चाहिए प्रश्न को पढ़ के अच्छा से। तो हमको दिया गया है, लिख लेते हैं हल करने के क्रम में। समांतर श्रेणी आठ पंद्रह बाईस अंतिम पद दो सौ अठारह, ये लास्ट में ये हमको दिया गया है और लास्ट में मैंने कितना वहाँ पद है वो नहीं मालूम, पदों की संख्या हमको इसलिए ज्ञात करना है। तो यहाँ पे जो दिया है उसी में प्रथम पद a बराबर आठ सर्वांतर d बराबर द्वितीय पद ऋण प्रथम पद बराबर पंद्रह ऋण आठ बराबर सात, ठीक है। और यहाँ पर लास्ट पद L बराबर दिया है दो सौ अठारह, जिसको कि हम लोग एनवा पद भी कहते हैं। एनवा पद का जो सूत्र है हमारा, ध्यान से देखिए, यहाँ पे थोड़ा सा चेंजेस बता देता हूँ जो आप लोगों को पता होना चाहिए। L बराबर होता है एनवा पद बराबर a plus n minus one into d, वही सूत्र है परंतु यहाँ पे लास्ट पद के रूप में लिया गया है। और यहाँ पर दिया गया मैं L बराबर 218 पहले से दिया है, हमको इस बात को ध्यान में रखना है। तो यहाँ पर एनवा पद जो दिया हुआ है बड़े ध्यान से देखिए, यहाँ पे 218 बराबर ए का मान कितना दिया है देखिए आठ दिया हुआ है, प्लस का प्लस हो गया, n minus one हो गया और d का वैल्यू है सेवन। ऐसा जहाँ पे हल करने के लिए आता है बड़े ध्यान से देखिए और क्रम से हल कीजिए, बहुत ही सरल हो जाता है। देखिए यहाँ पे धन वाला पार्ट है इसलिए इसको पहले हटाएंगे और इधर भेजेंगे और माइनस कर देंगे, तो 218 में से माइनस एट हो गया, ठीक है, equal to n minus one into seven है। दूसरा स्थिति में देखिए ये हो गया 210 हो गया इसको घटाने से। अब यहाँ पर देखिए n minus one है और ये जो सेवन है इसके साथ यहाँ पे गुणा में है, तो दूसरे साइड में जब भेजेंगे तब ये भाग में हो जाएगा। तो इस तरह से हम लोग देख रहे हैं यहाँ पर कितना हो गया, सात एकम सात, सात तिया इक्कीस, N minus one equal to thirty आया है और आप यहाँ से माइनस वन को हटाना चाहेंगे उस समय क्या हो जाएगा, एन बराबर तीस धन एक हो जाएगा, यानी कि इकतीसवां पद हो जाएगा। एन की संख्या, पदों की संख्या कितनी होगी, पदों की संख्या जो है वह कितना हो गया, एन बराबर इकतीस आया है, ये हमारा आंसर होगा। ठीक है, तो इस तरह से बहुत अच्छे सरल प्रश्न आते हैं, बिल्कुल चिंता मत कीजिए, बड़े आराम से देखिए समझिए और बनाने की पूरी कोशिश कीजिए, उसके बाद आपको हमेशा सरल लगने लगेगा। तो चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर पर। यहाँ पर देखिए ऐसे बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ये तीन अंकों वाली संख्या है और कितनी संख्याएं तीन से विभाज्य होते हैं, ध्यान में रखिए। मैं यहाँ पे सबसे पहले श्रेणी को बता देता हूँ। यहाँ पर संख्या पहला तो लिखते हैं तीन अंकों वाली संख्या को। आप लोगों को पता है सौ भी तीन अंक का है और इधर जाएंगे तो एक हज़ार से पहले नौ सौ निन्यानवे तीन अंकों वाली ये संख्याएं हैं। अब इसमें कंडीशन लगा दिया गया है कि तीन से विभाज्य, तीन से विभाज्य में देखिए यहाँ पे ये तो तीन से भागी जाएगा, नौ दूनी अठारह, नौ तिया सत्ताईस, हम तीन के विभाज्यता रूल को याद कीजिए आप लोग, ये नौ तिया सत्ताईस हुआ और सात दो नौ हुआ, टोटल जोड़ने से इसको नौ ही आता है, इसलिए ये तीन से भाग जाएगा, जिससे ये हम लोग कह सकते हैं कि तीन से भाग चला जाएगा। तो अंतिम जो हो गया हमारा लास्ट पद जो हो गया वह नौ सौ निन्यानवे हो गया। ठीक है, अब इधर वापस आते हैं सौ के नियरेस्ट, तो सौ के पास में ऐसे कौन कौन से अंक हैं, देखिए मैं यहाँ पे लिखते जाता हूँ, एक सौ, एक सौ एक, एक सौ दो, एक सौ तीन, इस तरह से आप लिखते जाएंगे तो ऐसा मिलेगा। तो यहाँ पे तीन के विभाज्यता नियम को याद कीजिए कि सबका योग कितना होना चाहिए, तीन से भाग जाने वाला अंक होना चाहिए। तो ये तो होगा नहीं, एक सौ एक भी एक और एक दो होता है, ये भी नहीं होगा। यहाँ पर देखिए दो और एक तीन जोड़ देने से योगफल तीन आता है, इसलिए हमारा प्रथम पद जो होगा एक सौ दो होगा। अगर प्रथम पद एक सौ दो है तो तीन के अंतर वाला बोलता है, यानी कि सर्वांतर हमको पता है यहाँ पर, तो यहाँ पर सर्वांतर तीन है, सर्वांतर तीन है, इसका मतलब इस पद में हम तीन जोड़ देंगे तो हमको इसका दूसरा पद मिल जाएगा। इसको भी एक बार चेक कर लीजिए आप, पाँच और एक छः होता है जो कि तीन से भाग जाएगा। तो सर्वांतर हमको कितना मिला है पहले से इस बात को समझना है कि यह तीन सर्वांतर है। और यहाँ पर इसी क्रम में अगर हम इसको देखें तो प्रथम पद कितना हो जाएगा, ए से जिसको दर्शाते हैं एक सौ दो हो गया, और अंतिम पद एल बराबर नौ सौ निन्यानवे हो गया। अभी आप लोगों ने जैसा प्रश्न हल किया था यहाँ पर भी सेम टू सेम उसी स्टाइल में हल करना है, तो बड़े ध्यान से देखिए। एल बराबर A plus N minus one into D. तो यहाँ पे कितनी संख्याएं यानी कि एन निकालना है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या निकालना है, एन, एन बराबर ये रहा क्वेश्चन मार्क। तो सेम टू सेम प्रश्न है, ऊपर में जो हल किया है यहाँ पर देखिए नौ सौ निन्यानवे बराबर प्रथम पद है एक सौ दो धन n minus one into D बराबर है तीन। तो एक सौ दो को पहले घटाइए यहाँ पर, तो नौ सौ निन्यानवे ऋण एक सौ दो बराबर एन माइनस वन। और यहाँ पे देखिए उसमें तो हमने इसको स्टेप बाय स्टेप हल किया था, अब यहाँ पर आप चाहें तो तीन को भी एक साथ इधर ला सकते हैं इस तरह से, और इस तरह से एन माइनस वन हो जाएगा। अब घटाने के बाद लिखेंगे केयरफुली, ध्यान से देखते रहिए। नौ में दो गया सेवन हो गया, और यहाँ पर नौ में जीरो गया नौ हो गया, और यहाँ पर नौ में एक गया आठ हो गया बटे तीन बराबर एन माइनस वन। अब ये कटेगा कि नहीं, इसको आप जोड़ करके कर सकते हैं। आठ सात पंद्रह होता है, नौ को छोड़ दीजिए, नौ तो जाता ही है, पंद्रह को फिर से जोड़ेंगे तो छः होता है तो जाएगा, तीन एकम तीन, तीन दूनी छः बचा दो ट्वेंटी नाइन, तीन या सत्ताईस बचा दो, तीन या सत्ताईस। तो इस तरह से देखिए दो सौ निन्यानवे बराबर एन ऋण एक, इस एक को पुनः इधर भेजेंगे तो दो सौ निन्यानवे धन एक बराबर होता है तीन सौ, जो कि हमारे एन का मान प्राप्त होता है। यानी कि इस श्रेणी में तीन अंकों वाली श्रेणी में तीन से विभाज्य होने वाले तीन सौ संख्याएं हैं। तो ये हमारा आंसर प्राप्त होता है एन बराबर थ्री हंड्रेड। ठीक है, तो इस तरह से देखिए कितना सरल है। इसी तरह से आप आगे बढ़ते रहिए, आपको मैं अच्छे अच्छे प्रश्न और बता रहा हूँ। प्रश्न क्रमांक पाँच में चलिए। अगर आप कंटिन्यू पूरा video को देख रहे हैं और देखते रहेंगे तो आपको समांतर श्रेणी से जो important प्रश्न आते हैं और इसी टाइप से प्रश्न आएंगे ही, और लगभग लगभग इतने ही प्रश्न आएंगे, लेकिन प्रश्न का अलग-अलग स्वरूप हो सकता है, परंतु ऐसे ही प्रश्न आएंगे। ठीक है, तो ध्यान से देखिए, यहाँ पर हमको दिया गया है समांतर माध्य ज्ञात करने के लिए, और उसमें से एक पद ये दिया गया है और दूसरा पद ये दिया गया है। तो समांतर माध्य ज्ञात करने के लिए ध्यान से देखिए, मैं आप लोगों को याद दिला दूं, कभी-कभी ये भी आता है, ए और बी ये ऐसे दो पद हैं और समान अंतर माध्य ज्ञात करना है, यानी कि मध्य पद ज्ञात करना है, तो ये औसत के बराबर होता है। तो यहाँ पर ये होता है, मैं बता देता हूँ, A plus B by two होता है, ये हमारा समांतर माध्य होता है, जिसको कि हम लोग औसत भी बोलते हैं। तो इसका उपयोग करना है हम लोगों को। तो हमको ये दिया हुआ है यहाँ पर प्रथम पद वर्गमूल दो धन एक और अंतिम पद दिया है वर्गमूल दो ऋण एक, यानी कि इसको द्वितीय पद भी बोल सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर ये समझ लीजिए पूरा ए है और ये समझ लीजिए पूरा बी है। तो हम लोग क्या निकालेंगे, समांतर माध्य निकालेंगे। समांतर माध्य बराबर A plus B by two होता है, जैसा ऊपर में आप देखे हैं ऐसा उपयोग कर सकते हैं। तो ये हो जाएगा वर्गमूल दो धन एक धन वर्गमूल दो ऋण एक और पूरे का बटा दो। अब यहाँ पर देख रहे हैं धन एक ऋण एक, ये तो कैंसिल हो जाएगा, और बचेगा क्या, दो ठो वर्गमूल दो है बटे दो, चाहे तो ऐसे काट सकते हैं, इसका आंसर आता है वर्गमूल टू। तो वर्गमूल दो धन एक और वर्गमूल दो ऋण एक का जो समांतर माध्य है वह कितना हो जाएगा, वर्गमूल दो हो जाएगा और यही हमारा आंसर है। ओके, बहुत ही सरल है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। यहाँ पर देखिए सेम टू सेम लगभग प्रश्न है, समांतर माध्य ही ज्ञात करना है और यहाँ पर एक पद जो है एक बटा दो है, यानी कि ए बराबर एक बटा दो है और बी बराबर ऋण एक बटा दो है। ठीक है, अब हमको क्या निकालना है, समांतर माध्य निकालना है। तो समांतर माध्य जिसको कि हम लोग औसत भी बोलते हैं, आप लोगों को याद दिला देता हूँ, कभी-कभी औसत के रूप में पूछ दिया जाएगा। और ये बराबर हो जाएगा एक बटे दो धन ऋण एक बटे दो, बड़े ध्यान से देखिए कैसे लिखना है, और इसका आधा करेंगे, ये आधा करना मत भूलिएगा नीचे में दो देख करके। ठीक है, अब यहाँ पर देखिए एक बटे दो धन और ऋण, यहाँ पर दो चीज़ है, इसको केयर कीजिए, ऋण एक बटे दो और पूरे का बटा दो यानी कि एक बटे दो, ऐसा भी इसको लिख सकते हैं। अब यहाँ पर देखिए एक बटे दो तो ये रहा इसका, और इन दोनों का लघुत्तम आएगा दो, और यहाँ पे हुआ one minus one equal to zero हो गया, जीरो बाई टू हो गया, और बाहर में भी वन बाई टू है। एक बार स्टेप सीख लीजिए, आप डायरेक्ट भी जीरो लिख देंगे तो आंसर सही हो जाएगा। यहाँ पर देखिए कुल मिला के जीरो बचता है और उसका फिर से आधा करोगे तो भी जीरो ही बचता है। तो यहाँ से जो यहाँ तक का लिखना है, यहाँ से जो यहाँ तक का लिखना है आपको, इसके जगह पे आप डायरेक्ट इस स्टेप से ले सकते हैं। एक बटे दो ऋण एक बटे दो, माने एक बटे दो में से एक बटे दो घटा दिए तो बचा जीरो, और ये बाहर में एक बटा दो इक्वल टू जीरो, वही आंसर है हम लोगों का। यानी कि दोनों का मध्य बिंदु जो है एक बटे दो और ऋण एक बटे दो का शून्य है। आप लोग इस तरह से एक संख्या रेखा भी जिससे हम बनाते हैं, इधर एक होता है, इधर ऋण एक होता है, तो ये ऋण एक बटा दो यहाँ पे होगा, एक बटा दो यहाँ पे होगा। इसका मतलब ये हुआ कि इसका इधर से इधर आएंगे, इधर से इधर आएंगे और इधर से इधर आएंगे, तो सेंटर इसको जीरो पड़ेगा, जो कि आप एकदम सही निकाले हैं हिसाब से। ठीक है, तो यहाँ पर छह प्रश्न को अगर आप बढ़िया से हल करते हैं तो लगभग लगभग इसी प्रकार के प्रश्न आएंगे समांतर श्रेणी में से, जो भी दो से चार नंबर के प्रश्न तक आ सकते हैं उसमें से। और इस तरह से आपने बहुत अच्छे से देखा। आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद।